असलाम आलेकूम मैं हूँ नभीला कौसर और मेरे चैनल फूट डिश रेसिपीज में आपका स्वागत है आज बनाएंगे हम मेथी आलू की मज़दार सी सबजी तो आईए बनाना शुरू करते हैं आज बना रहे हैं हम मेथी आलू की सबजी जो जाड़ों में बहुत ज्यादा फायदेमंद और अच्छी होती है इसके लिए लिए हमने 400 किराम आलू ये छोटे वाले आलू हैं तो इनकी सबजी ज्यादा अच्छी बनती है और ये हैं 400 किरामी मेथी है जिसको मैंने बीन कर क्योंकि इसमें घास भी होती है कूड़ा अच्छी तरह से बीन कर धोकर चार-पांच पर दो ये अब फिर उसको काट लिया है मने ये पांच छे लाल मिर्चे हैं जिनको बारीक इस तरह से तोड़ लिया है और ये हाफ टीस्पून जीरा है और वन टीस्पून नमक है ये पेंक सॉल्ट है इसमें डालेंगे हम कपगीर भरकर ओयल ये ये वाला बड़ा वाला कपगीर है तेल अभी गरम होने देते हैं तेल हमारा गरम हो चुका है इसमें डालेंगे मिर्चे हम बहुत कम चीजों से ये सब्दी बना कर तयार करेंगे इसमें अब हम आलु पहले हम तेल में आलू को अच्छी तरह से फ्राइब करेंगे सब्जी में हम छोटे आलू इसलिए लेना चाहिए क्योंकि थोड़ी देर में गलते हैं थोड़ी परिशानी तो होती है क्योंकि इस छीलना थोड़ा मुश्किल होता है तो आप इसको भिगो कर रख दीजिए तो इस छेलने में फिर आसानी होती है अच्छी तरह से पहले आलूओं को हम फ्राइ कर लेते हैं आलू हमारे फ्राइ हो चुके हैं थोड़ा इन पे पिंक कलर आ गया है अब इसमें डाल देते हैं मेथी इसमें पानी की बिल्कुल जरूवत नहीं होती यह सबजी बिना पानी के ऐसे ही बनेगी इसमें पानी की जरूवत बिल्कुल नहीं होगी क्योंकि जो यह मेथी है यह थोड़ा सा इसमें भी पानी रिलीस करेगी यह अपना इसमें डालेंगे नमक फ्लेम हम ब्लो कर देंगे और इसे आलू गलने तक ढखकर रख देंगे बीच में चेक कर लेंगे एक बार बीच में खोल कर देख लेते हैं कि आलू हमारे कितने गल चुके हैं आलू तो गल गए हैं लेकिन अभी और थोड़ी देर इसे पकने देते हैं हलकी आज पी खोल कर देखते हैं 20 मिनट में ये सबजी बनकर बेकु तयार हो गई है आलू भी गल चुके हैं और कलर देखिए कितना अच्छा आया है और ये इतनी खाने में मज़ेदार होगी इसका जितना भी इसमें अगर पानी वैसे है नहीं इसको भी खुश कर लेते हैं और इसको करते हैं डिश आउट और आपको दिखाते हैं हमारी मज़ेदार सी सबजी बनकर दो गई तयार इसको आप रोटी और पराथे साथ खाईए जो मजहा दार सी लगेगी खाने में तो ये है हमारी आज की सबजी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है, रोटी या पराठे के साथ इसे एंजॉय किए जिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए जिए, बेल आइकेन को दबाना ना भूलिए, लाइक किए जिए, कमेंट किए जिए, शेर किए जिए, दुआओं मे याद रखे, आल्ला हाफेज,